हाय एवरीवन, जय हिंद साथियों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। स्वागत है आपके अपने परिवार runclasses4u में। आज हम पढ़ेंगे रस छंद अलंकार, ठीक है, जो आपके कितने नंबर के पूछा जाता है। रस आपका दो नंबर का पूछा जाता है और छंद भी आपका दो नंबर का और अलंकार भी आपका दो नंबर का पूछा जाता है, ठीक है। दो दो चार, यानी कि दो और कितने हो गए आपके छः अंक, छः अंक का आपका रस छंद और अलंकार पूछे जाते हैं। आज मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा और ट्रिक के साथ समझाऊंगा, आपका छः में से एक भी नंबर नहीं कटेगा, एक सौ एक परसेंट में गारंटी लेता हूँ। हिंदी बारह तक पढ़ रहे हो चाहे आप Class 10 में हो, ठीक है, दोनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं आज की, ठीक है, महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ, ठीक है। मैं ट्रिक के साथ आपको बताऊंगा, एक भी प्रश्न इससे बाहर आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं रस, ठीक है। रस आपके कितने प्रकार के होते हैं? वैसे तो आपके कई प्रकार के होते हैं, लेकिन मुझे तीन ही पढ़ने हैं। तीन कौन कौन से पढ़ने हैं, ठीक है, तो देखिएगा आप लोग। रस, रस आपके दो अंक के पूछे जाएंगे और आपको इन तीन में से श्रृंगार, वीर और करुण रस में से केवल दो पढ़कर एग्जाम में चले जाना। मैं आपको तीन पढ़ा रहा हूँ, आप तीन को भी पढ़ के चले जा सकते हो, इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न देखने को नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग रस की। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर रस होता क्या है। रस का शाब्दिक अर्थ है कि आनंद, यानी किसी चीज़ को देखकर, ठीक है, या किसी चीज़ को खाने से हमारे हृदय में जो आनंद की अनुभूति होती है उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, आनंद कहते हैं। या किसी को पढ़ने या सुनने के जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहा जाता है। तो रस का शाब्दिक अर्थ क्या है? शाब्दिक अर्थ है आपका आनंद, और काव्य को पढ़ने या सुनने के लिए जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे हम लोग रस कहा जाता है, ठीक है। रस की परिभाषा बता दी, रस होता क्या ये भी हमने बता दिया। इसके बाद एक आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि रस शब्द की उत्पत्ति किस धातु से हुई थी? वो श्रा धातु से हुई है। रस शब्द की उत्पत्ति आपकी श्रा धातु से हुई है, ठीक है। चलिए, तो आपको कितने रस पढ़ने हैं? आपको तीन रस पढ़ने हैं, श्रृंगार रस, वीर रस और करुण रस। सबसे पहले हम बात करते हैं आपके श्रृंगार रस। श्रृंगार रस का स्थायी भाव होता है रति या प्रेम। आपको स्थायी भाव जरूर याद रखने हैं, चाहे आप कोई सा भी रस पढ़ रहे हो। वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? उत्साह। और करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है? शोक, यानी कि दुख हो, ठीक है ना, पीड़ा हो, वही होता है आपका करुण रस, यानी कि आपका जो हृदय है ध्यान दिया से भर जाए, वहीं पर करुण रस की उत्पत्ति होती है। चलिए शुरू करते हैं आज का श्रृंगार रस। श्रृंगार रस किसके बेस पर होता है आपका? तो ध्यान से देखेंगे श्रृंगार रस, ठीक है। श्रृंगार रस क्या होता है? जहाँ पर नायक नायिका, पति पत्नी और प्रेमी और प्रेमिका के प्रेम का वर्णन होता है वहाँ श्रृंगार रस होता है। क्या बताया सर? जहाँ पर नायक नायिका, पति पत्नी, प्रेमी और प्रेमिका के प्रेम का वर्णन होता है वहाँ श्रृंगार रस होता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। जहाँ पे आपकी पति पत्नी हो, प्रेमी प्रेमिका हो, नायक नायिका हो, ठीक है, इनके प्रेम का वर्णन होता है वहाँ आपका श्रृंगार रस होता है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है? श्रृंगार रस का स्थायी भाव होता है रति या प्रेम। क्या होता है? रति या प्रेम, ठीक है। चलिए, अगर आपसे पूछे श्रृंगार रस के उदाहरण, तो उदाहरण देखिए मैं आपको दो दो कराऊंगा। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा ना कोई, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। इसमें क्या श्रृंगार रस की बात कही गई है कि नायक ने, यानी कहने का मतलब एक सखी ने दूसरी सखी से कहा कि मेरे तो गिरधर गोपाल है दूसरों कोई ना है, जाके सिर मोर मुकुट मेरे पति हो सोई। जिसके सिर मोर मुकुट होगा वही मेरे क्या होंगे, पति होंगे। यानी एक सखी ने दूसरी सखी से कहा है कि मेरे जो केवल केवल क्या है ना, गिरधर गोपाल हैं और दूसरा कोई नहीं है, और जिनके सिर मोर मुकुट होगा और वही मेरे क्या होंगे, पति हुई। ठीक है, तो क्या हुआ इसमें एक दूसरे का प्रति क्या दिखाएगा, प्रेम दिखाया गया। ठीक है, इसीलिए क्या हो गया, ये आपका श्रृंगार रस हो गया। दूसरा दूसरा उदाहरण क्या लिख सकते हो, रे मन आज परीक्षा तेरी, सब अपना सौभाग्य मनावे, दर्श परस निश्रेष पावे, उदारक चाहे तो आवे, यही रहे ये चेरी। ठीक है, ये वाला एग्जाम्पल आप लिख सकते हो। मैं दो एग्जाम्पल बता रहा हूँ, आप एक एग्जाम्पल एग्जाम में छाप देना ऐसे ही जाके। ठीक है, तो श्रृंगार रस आपको क्लियर हुआ। इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं वीर रस। वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है, उत्साह। ठीक है, चलिए देखते हैं वीर रस। युद्ध अथवा किसी कठिन कार्य को करने के लिए हृदय में जो उत्साह जागृत होता है उससे वीर रस की निष्पत्ति होती है। यानी कि आपको युद्ध या आप कोई किसी कठिन कार्य करने के लिए हृदय में जो उत्साह जागृत होता है, यानी कि आपने ठान लिया कि मैं यह काम करके रहूँगा, तो आपके अंदर क्या ये उत्साह है, तो वही उत्साह क्या कहलाता है आपका, वीर रस कहलाता है। वो वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है आपका, उत्साह होता है। उदाहरण देखिए, वीरों का हो, वीरों का कैसा हो बसंत, ये वाला उदाहरण लिख सकते हो, वीरों का कैसा हो बसंत, या खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, यानी कि खूब लड़ी मर्दानी, ठीक है, वह खूब मर्दानी की तरह लड़ी और वो कैसी रानी थी, झांसी वाली रानी थी, यानी कि उसके अंदर लड़ने का क्या था, जज्बा था, उत्साह था। तो आप ये दो एग्जाम्पल लिख सकते हो वीर रस के। ठीक है, वीर रस को एक बार फिर से पढ़ेंगे, क्या होता है, युद्ध अथवा किसी कठिन कार्य को करने के लिए हृदय में जो उत्साह जागृत होता है उससे वीर रस की निष्पत्ति होती है। वीर रस का स्थायी भाव होता है उत्साह। उदाहरण लिख सकते हो आप, वीरों का कैसा हो बसंत, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी पर रानी थी। ठीक है, जहाँ पर आपको वीर वाली बात दिखे समझो वो कौन सा है, वीर रस। इसके बाद आप पढ़ेंगे करुण रस। करुण रस क्या होता है, बंधु विनाश, बंधु वियोग और प्रेमी के सदैव के लिए बिछुड़ जाने से करुण रस की निष्पत्ति होती है। यानी बंधु का विनाश हो चुका हो, बंधु का भाई बहन का बिछड़ना हो, या प्रेमी के सदैव के लिए बिछुड़ जाने से करुण रस की निष्पत्ति होती है। ये क्या है, इसका मतलब होता है जैसे आपका भाई उसकी नौकरी लग गई, आपसे दूर जा रहा हो, यानी आपसे बिछुड़ रहा हो, तो वहाँ पे क्या होता है, आपके हृदय में जो ठीक है करुण की भावना उठती है, वही कहलाता है आपका करुण रस। बंधु वियोग, जैसे आपका भाई बिछड़ रहा हो और प्रेमी क्या है, जैसे आपके प्रेमी और प्रेमिका हैं दोनों, ठीक है, प्रेमी जो है प्रेमिका जो है उसकी प्रेमी की छोड़कर साथ जा रही है, यानी कि बिछुड़ रही है, तो उसके जो प्रेमी के हृदय में जो करुण रस की उत्पत्ति होती है, ठीक है ना, बिछड़ने का जो होता है ठीक है ना, दुख होता है, वही कहलाता है आपका करुण रस। ठीक है, समझ में आ गया। करुण रस का स्थायी भाव हमने बताया था क्या होता है आपका, शोक होता है। क्या होता है? शोक होता है। चलिए पढ़िए उदाहरण किस तरह से, जिस बच्ची ने कुछ नहीं पाया था क्रूर हाथी ने अभी उसे रुलाया था। यानी कि जिस बच्ची ने कुछ नहीं पाया था क्रूर हाथी ने उसे अभी रुलाया था। यानी कि दुष्ट हाथी ने क्या किया, उसे रुलाया था। वो नादान बच्ची थी, उसने अभी तक कुछ नहीं पाया था और क्रूर हाथी ने उसे रुला दिया। ठीक है, आपको ये ना याद रहे तो ये वाला आप जरूर याद रख लेना, कौन सा। ठीक है, देखो ये मेरे वतन के लोगों ज़रा आँख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी ज़रा याद करो कुर्बानी। ठीक है, ये वाला आप याद रख सकते हो। ठीक है, यानी कि इसमें कही गई जो हमारे शहीद हुए थे, ठीक है, उनको आपकी कुर्बानी क्या करके याद करके हमारी जो आंखें होती हैं नम हो जाती हैं। ठीक है, उनको उनको जो है शहीद हुए लोगों को देखकर, तो वहीं पर क्या होता है आपका करुण रस की निष्पत्ति होती है। तो आप लोग ये तैयार कर लीजिएगा, इससे आपका दो रस या तैयार कर लेना, चाहे आप करुण रस चाहे वीर रस तैयार कर लेना, चाहे श्रृंगार रस वीर रस तैयार कर, मात्र दो कर तैयार कर लेना। आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट इन दोनों में से आपको देखने को मिल जाएगा। छः नंबर का आपका पक्का मिल आ जाएंगे अगर आपने ये वीडियो पूरी देख ली। ठीक है, चलिए अब हम पढ़ते हैं आपके क्या अलंकार। ठीक है, चलिए साथियों आज हम पढ़ेंगे अलंकार। अलंकार क्या होता है, जैसे क्या क्लास आपके ट्वेल्थ में भी है टेंथ में भी है। तो चलिए देखते हैं। अलंकार बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, आपके एग्जाम में हर बार आता है और दो नंबर का हंड्रेड परसेंट आपसे पूछा जाएगा। अलंकार क्या होता है, यानी कि अलंकार का मतलब होता है आभूषण या विभूषित या गहना। तो अलंकार शब्द अलम एवं कार के योग से बना है, जिसका अर्थ है आभूषण या विशोभित करने वाला। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व को अलंकार कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया होगा अलंकार क्या कहते हैं। अलंकार जो है हमारे काव्य की क्या करते हैं, शोभा बढ़ाने वाले तत्व को क्या कहते हैं हम लोग, अलंकार कहते हैं। तो अलंकार आपको कौन कौन से पढ़ने हैं, ठीक है, अलंकार आपको पढ़ने हैं अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार और उत्प्रेक्षा अलंकार। इनमें से आप चाहें तो तीन पढ़ सकते हो, चाहे अनुप्रास पढ़ लो, चाहे रूपक पढ़ लो, चाहे पढ़ लो उत्प्रेक्षा। तीन पढ़ने हैं, इन तीनों में से आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट देखने को मिल जाएगा। तो हम आपको कितने पढ़ा रहे हैं, पाँच पढ़ा रहे हैं। आप चाहें तो पाँचों पढ़ सकते हैं, उनमें है नहीं, बहुत ही ट्रिकी से हम लोग करने वाले हैं और आसानी से करने वाले हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं हम लोग अनुप्रास अलंकार की। अनुप्रास अलंकार क्या होता है, वर्ण। वर्ण बार बार आए तो वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है, यानी कि वर्ण। वर्ण से क्या होता है, जिसके टुकड़े ना कर सकें या अलग अलग ना कर सकें। वर्ण क्या होता है, जिसके हम लोग टुकड़े ना कर सकें या हम अलग अलग ना कर सकें, वही कहलाता है आपका वर्ण। वर्ण बार बार आए तो वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है, अर्थात जहाँ समान वर्णों की आवृत्ति बार बार होती है वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। यानी कि समान वर्णों की आवृत्ति क्या हो, बार बार हो। जैसे किसी में रारा आ रहा है, किसी में पापा आ रहा है, किसी में मामा आ रहा है, इस तरह से, यानी कि एक ही जो वर्ण है उसकी आवृत्ति जो है बार बार आए। ठीक है, जैसे रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम, किसकी उत्पत्ति हुई बार बार, रा की। इसके बाद देखो मैं आपको एग्जाम्पल दिखा देता हूँ, ठीक है, आप ये भी कर सकते हो। चारों चंद्र की चंचल किरणें खेल रही जलथल में, चारों चंद्र की चंचल किरणें खेल रही जलथल में। इसमें क्या बार बार आया है? चा आया है, चा बार बार आया है, तो ये वर्ण की आवृत्ति क्या हो गई आपकी? बार बार, इसीलिए ये कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार। इसके बाद दूसरा, मधुर मधुर मुस्कान मनोहर मनुज वेश का उजियाला, मधुर मधुर मुस्कान मनोहर मनुज वेश का उजियाला, यानी कि इसमें भी आपका माँ जो है बार बार आया है, तो ये क्या है? वर्ण की जो आवृत्ति है बार बार आई है, वही अनुप्रास अलंकार होता है। तीसरा, रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम, तो इसमें रा की उत्पत्ति बार बार हुई है, तो ये कैसा अलंकार है आपका? अनुप्रास अलंकार है। ठीक है, समझ में आ गया, जिसमें वर्ण की आवृत्ति बार बार हो अनुप्रास अलंकार कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यमक अलंकार। यमक क्या होता है? एक ही शब्द से अधिक बार आए, एक ही शब्द एक से अधिक बार आए और उनका अर्थ भिन्न भिन्न हो, यमक अलंकार कहलाता है। क्या बोला गया? शब्द, यानी कि कोई शब्द है, जैसे आपने ले लिया राम राम राम, ठीक है, यानी कि राम एक ही शब्द है लेकिन उसके अर्थ क्या निकले? अनेक निकले, अर्थ क्या निकले? अनेक निकले, यानी भिन्न भिन्न निकले। तो क्या एक ही शब्द एक से अधिक बार बार आए और उनका अर्थ भिन्न भिन्न हो, यमक अलंकार कहलाता है। उदाहरण, कनक कनक ते सोगनी मादकता अधिकाय, बा खाए बोराए नर या पावे बोराए। यानी कि कनक कनक क्या होता है? कनक एक होता है आपका सोना और एक क्या होता है आपका धतूरा, यानी कि किसी को सोना मिल जाता है तो इंसान की बुद्धि बोरा जाती है, और एक क्या होता है आपका धतूरा, जिसे खाने से जो है क्या हो जाता है आपका, ठीक है, क्या हो जाता है, उसकी बुद्धि खराब हो जाती है। इसी प्रकार दूसरा क्या है, काली घटा का घमंड घटा। एक तो काली मतलब घटा, एक तो काली कहते हैं अंधियारा है, और जो एक घट, एक घटा क्या है, किसी चीज़ की घमंड घटा, यानी कि किसी का क्या हो जाए, घमंड घट जाए, इसी बोला गया काली घटा का घमंड घटा। तैयार कर लीजिएगा, यमक अलंकार है। ठीक है, देखो अनुप्रास अलंकार क्या होता है, जिसमें वर्ण की आवृत्ति बार बार हो। यमक यमक में क्या होता है, जो एक ही शब्द क्या हो एक से अधिक बार आए और उनका अर्थ जो है भिन्न भिन्न हो, यमक अलंकार कहलाता है। इसी प्रकार कनक कनक ते सो गुनी मादकता अधिकाय, बाखाए बोराए नर या पावे बोराए। काली घटा का घमंड घटा, यहाँ कनक कनक का भिन्न अर्थ है, शब्द लेकिन एक ही है। एक होता है कनक माने सोना, एक होता है कनक माने धतूरा। इसके बाद यहाँ होता है काली घटा, जैसे बादल आपके काले काले हो जाते हैं और अंधेरा छा जाता है, वो एक घटा है। और यहाँ घमंड घटा, ये किसी आदमी का जो है घमंड ज़्यादा हो जाता है और किसी कारणवश उसका जो घमंड कम हो जाता है। ठीक है, चलिए इसके बाद क्या आता है आपका उपमा अलंकार। उपमा शब्द का अर्थ होता है तुलना या समानता। क्या अर्थ होता है उपमा का? किसी की तुलना या समानता। जब किसी वस्तु या व्यक्ति की तुलना किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु से की जाए, वहाँ उपमा अलंकार होता है।
कौन सा अलंकार होता है? उपमा अलंकार होता है। इसके मैं दो तरीके से आपको समझाने वाला हूँ। आप बिल्कुल भी ज़िंदगी में कभी पढ़ना नहीं पड़ेगा उपमा अलंकार, जो भी आपके अलंकार है कभी नहीं पढ़ने पड़ेंगे अगर आपने मेरी तरह से याद किया। उपमा शब्द का क्या अर्थ होता है? तुलना या, या समानता। जब किसी वस्तु या व्यक्ति की तुलना किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु से की जाए वहाँ उपमा अलंकार होता है। या ट्रिक, जब पंक्ति में योजक चिन्ह, ये वाला चिन्ह डैश जिसे बोलते आए और उसके बाद सासी से सरिसम आए तो वहाँ उपमा अलंकार होता है। यानी कि जब पंक्ति में योजक चिन्ह आए और उसके बाद सासी से सरिसम आए तो वहाँ उपमा अलंकार होता है। कैसे सर? देखो उदाहरण, मुख चंद्रमा सा सुंदर है, क्या आया? क्या आया? योजक चिन्ह के बाद क्या आया? सा आया, तो क्या आइए कौन सा अलंकार है? तो उपमा अलंकार है। कौन सा? उपमा। इसी बार कर कमल सा कोमल है, कर कमल सा कोमल है, इसमें भी क्या आया? सा आया। ठीक है, योजक चिन्ह ये क्या है आपका? योजक चिन्ह के बाद क्या है? सा आया, तो ये भी कैसा है आपका? कौन सा अलंकार है? तो ये भी आपका उपमा है। इसके बाद मखमल के झूल पड़े हाथी सा टीला, मखमल के झूल पड़े हाथी सा टीला, तो क्या है इसमें योजक चिन्ह के बाद क्या आया है? सा आया है, तो ये भी कौन सा है आपका? उपमा अलंकार है। समझ में आ गया? ठीक है, चलिए इसके बाद नेक्स्ट अलंकार हम लोग पढ़ते हैं, रूपक अलंकार। रूपक अलंकार क्या होता है? जहाँ उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप हो वहाँ रूपक अलंकार होता है। जहाँ उपमेय उपमान का भेद रहित आरोप हो वहाँ रूपक अलंकार होता है। या आप ऐसे पढ़ सकते हो, जो उपमा अलंकार का उल्टा होता है आपका क्या? रूपक अलंकार। क्या बताया सर जी? उपमा अलंकार का उल्टा होता है रूपक अलंकार। जैसे ट्रिक, जब पंक्ति में योजक चिन्ह उसके बाद से सी से सरिसम ना आए, यानी कि योजक चिन्ह के बाद क्या ना आए, सी से सा सरि सम ना आए, तो वहाँ रूपक अलंकार होता है। यानी योजक चिन्ह के बाद आपका सा भी ना आए, सी ना आए, सरिस ना आए, सम ना आए, तो वहाँ रूपक अलंकार होता है। उपमा में क्या होता था? योजक चिन्ह के बाद सा से सी सम सरिस आता था, वहाँ आपका रूपक अलंकार होता। चलिए देखते हैं उदाहरण। मया मैं तो चंद्र खिलौने ले हूँ, मया मैं तो चंद्र खिलौने ले हूँ। देखो यहाँ क्या है आपका योजक चिन्ह के बाद क्या है? सा सी से सा सम नहीं आया है, तो ये कैसा हो गया? रूपक अलंकार। इसके बाद चरण कमल बंदो हरि राई, राम कृपा भव निशा सिरानी, यानी चरण कमल के बाद सा सी नहीं आया है, ठीक है, आया कहीं नहीं आया योजक चिन्ह, योजक चिन्ह के बाद सा से सी सम सरिस आया कहीं नहीं आया, तो ये क्या हो गया आपका रूपक अलंकार, यानी राम कृपा भव निशा सिरानी, ठीक है, यहाँ पे भी आपके योजक चिन्ह के बाद सा से सी नहीं आया है, ठीक है, ये कौन सा हो गया आपका रूपक अलंकार। ट्रिक बता दी हमने सबकी आसानी से। इसके बाद क्या आता है आपका उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार क्या होता है? जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना की जाए या की जाती है वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना की जाए या की जाती है वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। ट्रिक क्या है? यदि पंक्ति में ज्यों त्यों जनो ज्यों त्यों मानो इव मनु जनु जानो मनु जनु आता है वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। क्या ट्रिक है? यदि पंक्ति में ज्यों त्यों मानो इव मनु जनु जान मनु जनु आता है वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जैसे नेत्र मानो कमल है, मानो आ गया तो कौन सा उत्प्रेक्षा। इसके बाद सोवत ओढ़े पीत पत श्याम सलोने गात, यहाँ पे क्या आ गया? सोवत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, इसमें क्या आया आपका? इसमें क्या आया बताइएगा, ठीक है। सोवत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात। इसी प्रकार क्या है? मनो नीलमन सेल पर आतप परो प्रभात, इसमें क्या आ गया आपका? मनो, मनो आ गया तो कौन सा हो गया? उत्प्रेक्षा अलंकार। आप इन दो उदाहरणों में से एक तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो उत्प्रेक्षा अलंकार समझ गए। उत्प्रेक्षा अलंकार की पंक्तियों में ज्यों त्यों मानो इव मनु जानो जनु जनु आदि आता है, वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, ठीक है। समझ गए ना आप लोग। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। हेलो साथियों, आज हम पढ़ेंगे छंद। अब दो अंक के हैं। देखो मैंने आपको रस बता दिया, अलंकार बता दिया, आप बताएंगे हम छंद। छंद आपके तीन प्रकार के होते हैं, चौपाई, दोहा और सोरठा। इनमें से आप दो तैयार कर लीजिए, आपके दो एग्जाम में हंड्रेड परसेंट देखने को मिल जाएंगे, चाहे आप चौपाई चाहे आप दोहा, इनमें से या सोरठा, इन दोनों में तीनों में से एक आपको तैयार कर लीजिएगा। आपको एक परिभाषा पूछता है और इसका एग्जाम्पल भी पूछता है। मैं आपको ट्रिक के साथ बताने वाला हूँ, चलिए देखते हैं। छंद क्या होता है? छंद शब्द चद धातु से बना है, बिल्कुल ये आप याद रखना। छंद शब्द किससे बना है? चद धातु से बना है, जिसका अर्थ है आह्लादित करना या खुश करना। क्या होता है? छंद शब्द चद धातु से बना है, जिसका अर्थ है आह्लादित करना या खुश करना। या आप ऐसे कर, अक्षर अक्षरों की संख्या, मात्रा, गणना, यति गति को क्रमबद्ध तरीकों से लिखना छंद कहलाता है, जैसे चौपाई, दोहा, सोरठा, ठीक है। क्या छंद शब्द चद धातु से बना है, जिसका अर्थ है आह्लादित करना या खुश करना। आपको ये सब याद नहीं रखना है, ठीक है। मैं बता दूंगा आपको, केवल चौपाई, दोहा, सोरठा याद करना, मैं आपको बता देता हूँ, जिससे क्या हो आप समझ पाओ। इसके बाद आते हैं आपके मात्रिक छंद। लघु को क्या बोलते हैं? ह्रस्व, जिसमें केवल क्या मात्रा होती है? एक मात्रा होती है, जिसमें छोटी मात्रा होती है, जैसे छठा, छठी, छठो, ठीक है, रिल, काकू के आदि शब्द आते हैं, इसमें केवल एक मात्रा होती है। लघु में क्या होती है? लघु बोल दो या ह्रस्व बोल दो, जिसमें केवल क्या होती है? एक ही मात्रा होती है। इसके बाद आपका होता है गुरु। गुरु जिसमें क्या होती है? बड़ी मात्रा होती है, इसमें दो मात्राएं होती हैं, जैसे बड़ा, बड़ी, ए ए, औ औ, उ आदि। समझ में आ गया? जिसमें छठी की मात्रा उसमें एक होती है मात्रा, जिसमें बड़ी की मात्रा हो उसमें जो है दो मात्राएं होती हैं। चलिए शुरू करते हैं हम लोग महत्वपूर्ण सेशन की तरफ। तो हम पढ़ेंगे चौपाई। चौपाई क्या होता है? चौपाई में चार चरण होते हैं और सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। क्या ट्रिक है? चौपाई में चार चरण होते हैं, सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। चौपाई सममात्रिक छंद याद रखना। परिभाषा कैसे लिखोगे? चौपाई सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। चौपाई क्या है? चौपाई सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। ठीक है, समझ में आ गया। उदाहरण क्या है? उदाहरण है जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर, रामदूत अतुलित बलधामा, अंजन पुत्र पवन सुत नामा। ठीक है, समझ में कोई चौपाई में क्या है? चौपाई सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। देखो आपके चरण कितने हैं? चार हैं, एक दो तीन चार चरण हैं और प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होगी? सोलह मात्राएं होंगी। देखो जिसमें लघु मात्रा होगी उसमें एक मात्रा होती है, दीर्घ में दो, जिसमें बड़ी की मात्रा। चलिए हम गिनते हैं। देखो ये क्या है आपका? एक है तो एक, और ये भी एक, एक और इसमें भी एक है क्योंकि छोटू की मात्रा है, इसमें बड़ा की मात्रा है तो ये क्या हो जाएगा? दो, एक, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? आधा नहीं लेते हैं, ठीक है, सम लेंगे, यानी कि यहाँ क्या हो जाएगा आपका? दो और एक, ये भी एक, एक और ये क्या हो जाएगा आपका? दो, एक और एक। ये लीजिए कितनी हो गई? एक दो तीन चार छः सात दो नौ दस ग्यारह बारह चौदह दो सोलह, कितनी हो गई आपकी? सोलह। ठीक है, प्रत्येक चरण में कितनी मात्रा होती है? सोलह हो गई। गिन लिया आपने। देखो जिसमें छठी की मात्रा आती है उसमें एक एक होता है और जिसमें बड़ों की मात्रा आती है उसमें दो होती हैं मात्राएं। इतनी बात समझ में आ गई जैसे मैंने आपको अभी बताया था। देख लीजिए, मैं आपको फिर बताता हूँ कि गलती ना हो पाए। ठीक है, ये लघु में जिसमें छोटी मात्रा होती है जैसे आ, सिटी, स्टो, रिल, काकू आदि, इसमें एक मात्रा होती है। दीर्घ में क्या होती है आपकी? बड़ी मात्रा होती है, जैसे बड़ा, बड़ी, ए ए, आ, ओ, उ। ठीक है, इसमें आपकी दो मात्रा होती है। समझ में आ गया। इसके बाद चलिए देखते हैं। तो आपका पता लग गया चौपाई क्या है। चौपाई में चार चरण होते हैं, इसमें सोलह सोलह मात्राएं होती हैं और प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। ठीक है, उदाहरण उदाहरण क्या है? जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर, रामदूत अतुलित बलधामा, अंजन पुत्र पवन सुत नामा। ठीक है, चलिए इसमें देखते हैं। इसमें भी आपकी एक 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 और ये क्या हो जाएगी? इसमें दो बड़ी की मात्रा, इसमें भी एक, इसमें भी एक और इसमें भी एक, क्योंकि छोटों की मात्रा है। इसमें कितनी हो जाएंगी आपकी? दो, इसमें एक, इसमें एक और इसमें दो, इसमें एक और एक। देख लीजिए कितनी हो गई, दो दो तीन दो पाँच छः सात आठ दो दस, दस कितनी हो गई? दस ग्यारह बारह दो चौदह दो सोलह। इस तरह से आपकी सोलह सोलह मात्राएं हो जाएंगी, आप देख लेना। ठीक है, इसके बाद आप दूसरा भी उदाहरण ले लीजिए। निरख सिद्धि साधक अनुरागे, सहज सनेऊ सराहन लागे, होत न भूतल भाऊ भरत को, अचर सचर चर अचर करत को, ठीक है। इसमें भी चार चरण में कितनी मात्रा होनी चाहिए? सोलह। गिन लो, इसमें एक छठी की एक और एक, एक और क्या हो जाएगा, ये कितने हो जाएंगे आपके, ये हो जाएगा एक एक, यहाँ दो एक एक और एक एक दो और एक, यानी दो, ठीक है। कितनी हो जाएंगी? तीन चार पाँच छः दो छः दो आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है, बारह चौदह दो सोलह, कितनी हो गई? सोलह। तो इस तरह सब में कितनी हो जाएंगी आपकी? सोलह सोलह मात्राएं हो जाएंगी, ठीक है। गिन लेना, हमने गिनना आपको सिखा दिया, ठीक है। चलिए इसके बाद क्या पढ़ेंगे हम लोग? चौपाई। इसके बाद हम पढ़ेंगे आपका दोहा। दोहा क्या होता है? दोहा के दोहा अर्ध सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं। इसमें कितने चरण होते हैं? चार होते हैं, ठीक है। इसके पहले और तीसरे चरण में ट्रिक क्या होती है? इसके दोहा जो है अर्ध सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं। पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। याद हो गया? इसके पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं तथा दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। उदाहरण, ठीक है, दोहा क्लियर हो गया। दोहा के पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, दूसरे और चौथे में कितनी होती हैं? ग्यारह ग्यारह। देखो ये एक आपका पहला चरण हो गया और ये आपका दूसरा चरण हो गया, ये आपका कौन सा हो गया? तीसरा चरण हो गया, ये चौथा। इसमें और इसमें आपकी कितनी मात्रा होंगी? तेरह तेरह, ठीक है। पहले और तीसरे में तेरह तेरह, दूसरे और चौथे में कितनी होंगी? ग्यारह ग्यारह। गिन लीजिए। इसमें क्या बड़ी की मात्रा है तो क्या हो जाएगी? दो, इसमें इतनी एक और इसमें भी आपकी एक, इसमें एक, इसमें एक, इसमें एक, इसमें भी एक, इसमें दो, इसमें एक और इसमें एक, इसमें एक। गिन लीजिए, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ दो दस, दस ग्यारह बारह तेरह, कितनी हो गई इसमें? तेरह हो गई। इसके बाद इसमें गिन लीजिए, एक दो तीन, एक दो तीन, और ये क्या है? छोटों की मात्रा है, बड़ों की नहीं है, छोटों की मात्रा आपकी ऐसी लगती है। तो इसमें भी एक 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 और एक और एक। गिन लीजिए, चार चार आठ, आठ और पाँच तेरह, इसमें भी कितनी हो गई? तेरह। तो पहले और तीसरे में कितनी कितनी हो गई आपकी? तेरह। इसकी प्रकार दूसरे में देखोगे तो ये एक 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 एक, इसमें दो और एक, गिन लीजिए, दो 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 तीन, कितनी होगी? पाँच सात और सात और कितनी हो गई आपकी? देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस दो बारह और एक कितनी हो गई? ग्यारह होनी चाहिए थी इसमें। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ दो दस एक ग्यारह, कितनी हो गई इसमें? ग्यारह हो गई। इसी प्रकार यहाँ कितनी हो गई? दो दो, एक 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 एक, दो और एक, गिन लीजिए। दो दो चार, दो छः, सात, आठ और तीन ग्यारह, इसमें भी हो गई ग्यारह। समझ में आ गया? तो दोहा में क्या होता है, पहले और तीसरे में होती हैं आपकी तेरह तेरह मात्राएं, और दूसरे चौथे में कितनी होती है, दूसरे चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं। ये कहलाता है आपका क्या, दोहा। ट्रिक समझ में आ गई। पहले और तीसरे में तेरह तेरह, दूसरे और चौथे में कितनी, ग्यारह ग्यारह। ठीक है, इसके बाद आता है आपका सोरठा। सोरठा जो है दोहा का क्या होता है, उल्टा होता है। ये भी आपका अर्धसममात्रिक छंद है। इसके प्रथम और तृतीय चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं तथा द्वितीय और चतुर्थ चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। सोरठा दोहा का उल्टा होता है। ठीक है, सोरठा दोहा का उल्टा होता है। आप एक चीज़ याद रख लीजिए, चाहे आप सोरठा याद कर लो चाहे आप दोहा, इन दोनों में से आप एक याद कर लीजिए, आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, चलिए दोहा समझ में आ गया। दोहा के पहले और तीसरे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, द्वितीय और चतुर्थ में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। चलिए, तो ये एक होता है उदाहरण, और ये क्या हो जाएगा दो, और ये तीन, और ये चार। देखो एक चरण, दूसरा, तीसरा, चौथा। चलिए देखो यहाँ पे बड़ों की मात्रा लगी है, इसमें कितने हो जाएंगे दो और एक, और इसमें भी दो और एक, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो, यहाँ एक। गिन लो दो एक तीन, तीन दो पाँच छः, छः चार दस, एक ग्यारह, कितनी हो गई ग्यारह। इसी प्रकार यहाँ पे दो एक एक और दो दो एक और यहाँ पे दो, गिन लो दो और एक तीन, तीन चार दो छः, दो आठ, तीन ग्यारह, इसमें भी कितनी हो गई आपकी ग्यारह हो गई। ठीक है, पहले और तीसरे में ग्यारह ग्यारह, इसमें कितनी होंगी आपकी तेरह, गिन लो। पंगु चढ़ाई गिरवर गहन, तो यहाँ कितना हो जाएगा आपका एक और एक दो एक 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 हो गई, यहाँ भी एक, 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 कितनी होनी चाहिए आपकी यहाँ पे तेरह मात्राएं होनी चाहिए। गिन लो कितना होगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह और एक ये कितनी हो गई तेरह। समझ में आ गया, इसमें कितनी मात्रा हो गई तेरह। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह। इसके बाद ये एक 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 कितनी, और एक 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 तीन छः छः चार दस और तीन तेरह। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरह से आपका सोरठा। तो मुँह खोई बाचाल पगु चढ़ो गिरबर गहन, जासु कृपा सो दयाल धर्मो सकल कलमल दहन। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया होगा। रस छंद अलंकार मैंने आपको एक ही वीडियो में समझा दिया। ठीक है, तो वीडियो को आप लोग शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ठीक है, इसी तरह मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।